अरे समझ मारी ये बात यास और नो तो हम क्या करते हैं जो करहा हमारे पोड़क्टों का परचार करता है हम उसको कमीशन देते हैं कौन सा कमीशन देते हैं जो कमीशन अमिता पच्चन को जा रहा था जो कमिशन S4R.I को जा रहा था जो कमिशन सारुप खान को जा रहा था वही परचार हम करते हैं आप हमारे परड़क्टियूं का परचार करो नकेबल हम आपको कमिशन देंगे बलकि हम आपको सेलेबिर्टी भी बना देंगे अब सेलेबिटी की सुर्वात हो चुकी है महोबामे सेलेबिटी की सुर्वात हो चुकी है यह जितने आज ब्रॉच और सिल्वर लोगों को अचीवर्स को सम्मानित किया गया क्या आज से पहले जो भी आपर भाई-बैन मन्स पर आये थे एक पर आख कड़े जरू खड़े हो जिनके गले में माला पड़ी वो लोग खड़े हो जिनके गले में आज माला पड़ी वो लो खड़े हो जाओ आज आज सर काम तो आज से पहले भी करते हो गया क्या किसी ने आपको इस प्रकार से मंच बले जागर के सम्मानित किया क्या आप लोगों को सम्मानित किया आज से पहले अरे आज से पहले क्या आप लोगो कही काम करने के बदले में सम्मानित किया गया नहीं किया गया ना तो किसे अच्छा और क्या काम हो सकता है जहां पर पैसा भी मिले सम्मान हो सकता है यह celebrity बनने की इनकी सुरुवार हो चुकी है समझागी बात थैक्ट एक तो अगर आप हमारे साथ काम करते हो तो केवल पैसा कमाने का उसर नहीं मान सम्भानते मिलेगा राइट काम क्या करना है कैसे करना है मैं आपको बहुत आसान भासा में संदोंगा बहुत आसान भासा में लेको काम क्या करना है सबसे पहले आपको हमारी कंपनी के पोड़क इस्तेमाल करने होंगे क्योंकि जब तक आप हमारी कंपनी के पोड़क इस्तेमाल नहीं करोगे आपको कैसे पता लगेगा कि हमारी कंपनी के पोड़क कैसा है सही गलत है यह सरो इस्तेमाल करोगे तभी आ अपस आते हैं कमपनी पर तो कमपनी आयर्वदी घर बर पोड़क बनाती है और यह पोड़क मार्केट में गरहकूं तर डिरेक्टली पहुंचाते हैं और उसी का हम लोगों को कमिशन मिलता है इतनी बात समझ मांगी हैं यह सब अब परचार हम लोग कैसे करते हैं हम लोग घर घर जाते हैं हमारे लीडर सो है सुसिन सर है या गीता जली मेड़म है या चचा है या आपीची है या सारूप सर है यह सब लोग घर घर जाते हैं आप लोगों के भी घरों में आये होंगे आप लोगों से भी मिले होंगे बहुत सारे लोगों से और आप लोगों को बताया ह होगा सबसे पहले आईरवेंद के बारे में आजकल होने वाली बिमारियों के बारे में मोटापा कैसे होता है डाइबडीज कैसे होती है गुट्टू में दर्द कैसे होता है इनके कारण क्या है लीवर कैसे खराब होता है किडिनी में स्टोन कैसे आता है क्यों आता है यह क्यो विमारियां होती है और इन विमारियों से कैसे बचा जा सकता है कि खानपन धिक करो पहार का खाना मत खाओ चंक फूड एनिमन पोड़क रिपाइंट पोड़क बर्गर पिज्जा चॉकलेट चाउमीन के आइस क्रीम यह मत खाओ बताया जाता है यह सुर्णों अरे हाया ना अ अगर पिज्जा चॉकलेट चाउमीन केक आइसक्रीम खाना यह हमारी ज़ूरत थोड़ी है यह तो हम सब लोग फैसन में खा रहे हैं ना क्यों खा रहे हैं क्योंकि टीवी में एर देख रहे हैं फिल्मों में दिखाया जा रहा है हर जगह यही चल रहा है अगर आप पिज् हमारे हो ऐसे तो मैसुस करा रहा रहा है तो हमारेखो जबकी ये जो सारा पुज़न है ये सारा पूर्जन से बनता है अप्स स्कूर्स क pruejang प्रिष्कुट एस नं inappropriate हो चाहे चाओ Abd all चाओ मिलो चाए बेगी हो इन में सब में एक तो मैदा बिला तो दूसरा इसमें chemical मिलावा होता है बिना मैदे के or बिना कैमिकल के और पानि सब्चाइब जितना भी मीठा आइटम आप खाते हो, चाहे केक खाते हो, चाहे आइसक्रीम खाते हो, चाहे चॉकलेट खाते हो, चाहे पोल्डरिंग पीते हो, इनमें सारा चीनी मिली हुई है, और चीनी इतनी अत्यधिक मातरा में मिली हुई है, आप समझो कि आपको एक चम्मच चीनी खा एक कोल्डरिंग की पोतल में 16 चम्बचीसीनी है कितना Target सिर्म के जाएगां उतना मोंटापा कारण भलेस्टोलं के मचीयों सुकर का आण पनेगा भीठी चाहल करेंका भीमीत architect यह सो नो तो अब यह culture हम क्यों अडॉप्ट कर रहे क्योंकि हम फिल्में देख रहे क्योंकि हम TV देख रहे पर्चार देख रहे तो उन परचारों की वज़를 रहा है और हमारे देष्ट में यह सब culture जा रहा है जबकि आज से 50 साल पहले 7 साल पहले हमारे देश में जब ये कोका कोला कंपणी शुरू हुई तो पहले साल में इनकी मात्र 18 बोतल विखी थी एक साल में कितनी बोतल? कितनी बोतल? और आज ये कंपणी 10,000 करोड रुपे का अर्णमर करती है 10,000 करोड रुपे के कोल्ड रिंग बेज देती है अब ये पैसा आधा पैसा तो अमेरिका जाता है ना? मेरी बास समझ मारी है आज से 50-70 साल पहले हमारे देश में लोग करने का जूस्पी देते मौसमी फलों का जूस्पी देते हम लोग बुड इस्तमाल करते थे हम चाई नहीं पीते थे हम कॉफी नहीं पीते थे ये सब अंग्रेज हमारे को दे गए चाने के बाद भी टीवी इन मीडिया के मातम से इन हीरो एरोन के मातम से हमारे देस में आज भी विदेशी लोग राज कर रहे हैं मेरी बास समझ मारी है? या सर्वा? अरे हाँ या ना? तो ये हम खाना ये सम चीजें खालतू खाना खाने को मना करते हैं तो हम सही करते हैं या गलत करते हैं हम कहते हैं कि वही सुबह उठकर के चाय मत पी हो सुबह उठकर के पानी पी हो पूरे दिन में बारा से सोला गिलास पानी पी हो जितना पानी पी होगे पाइदे म훈 लोगया तो हम गलत मता रहें सही बता रहें उसके लावा भांव कि दैसी खाना खाऊ आजड़े की रोटी खाऊ रागी की रोटी क्ता हो हम बता रहें कि aanगो तया हम बंछा रहें हम अब्र आपको पनीर छाऊ चने खाऊ चने में प्रोटीन जादा है जो आपके सरीर के लिए सबसे जादा जरूरी है तो यह सही काम किया जारा है गलत किया जारा है अरे सही कर रहा है गलत कर रहा है और आपको जानकर कर एहरानी होगी कि यह जानकारी देने का हम कोई पैसा नहीं लेते बलकि अपनी मोट परसा चुड़ेगा नहीं चुड़ेगा हमें नहीं पता लेकिन ये जो हम काम कर रहे हैं जिसमें हमारे समाज के अंदर हमारे देश में अगर ये अंग्रेजी खाना छोड़ करके वापस लोग अगर हमारी पुरानी भारत की सस्कृति को अपना लेते हैं जो सुद्ध भोजन है जो आयर्वेदिक भोजन है जो हमारे सरीर के लिए अच्छा है अगर वो भोजन करने लग जाते हैं ना तो हमने साफ साथ जन्मों का पुर्णे कमा लिया इसी जन्म करते हैं